ट्रेडर काफ़ी सारे लोगों का डाउट था कि sir support and resistance draw करते हैं तो विक को wick to wick line draw करते हैं या बॉडी टू बॉडी लाइन को ड्रॉ करते हैं, ठीक है। सारा सब कुछ जितना भी डाउट है आप लोगों का वो सारा क्लियर करूंगा इस वीडियो में, क्योंकि कमेंट्स मैंने कुछ पढ़ी हुई थी कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस जो ड्रॉ करते हैं वो विक टू विक ड्रॉ करते हैं या बॉडी टू बॉडी ड्रॉ करते हैं, मतलब क्या होता है, ठीक है। तो उसको डिटेल्ड में आज एक्सप्लेन करूंगा मैं और हर एक चीज़ समझाऊंगा, लाइव ट्रेड भी करूंगा, लाइव ट्रेड भी थोड़ा बहुत करूंगा। जिस कैंडल पर लाइव ट्रेड करूंगा उस कैंडल को भी समझाऊंगा, अगर यहाँ लाइव ट्रेड किया हुआ है, मतलब यहाँ पर ट्रेड किया हुआ है तो क्यों किया हुआ है, ठीक है। अपवर्ड डायरेक्शन में अगर ट्रेड की है तो अपवर्ड में क्यों की है, ठीक है, पूरा एक्सप्लेन करूंगा कायदे से। तो चलो चलते हैं। तो अभी आप देख पा रहे होंगे यूएसडी आईएनआर मैंने करेंसी ओपन कर रखी है, ठीक है। अब यहाँ पर सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस आपको देखना है, तो मैं यहाँ से देखिए ये जो नीचे से अपवर्ड डायरेक्शन की तरफ ये जो ट्रेंड चला हुआ है, इसी में आपको कई सपोर्ट एंड कई रेजिस्टेंस आपको दिखाता हूँ, ठीक। अभी एक सपोर्ट तो आपका ये हो गया जिसको हम लोग डिमांड जोन बोलते हैं, वो सपोर्ट भी बोलते हैं उसको, ठीक है ना। सपोर्ट और डिमांड जोन एक ही चीज होती है, एक ही बात होती है, ठीक है। अभी रेजिस्टेंस और सप्लाई जोन, ठीक है, सेम है मान लीजिए आप। रेजिस्टेंस को ही जहां पर मार्केट रेजिस्टेंस लेती है तो वहां बोलते हैं सप्लाई जोन, सप्लाई एरिया, ठीक है। सारा सब कुछ एक्सप्लेन करूंगा। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, रेजिस्टेंस और सपोर्ट ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। ड्रॉ करने के लिए यहाँ से एक सेकेंड इसको ले लेते हैं और जितने सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस हैं सारे ड्रॉ कर लेंगे। ये आपका सपोर्ट हुआ, डिमांड जोन हुआ, ठीक है। ये आपका भी सपोर्ट हुआ, ठीक। और ये आपका एक और सपोर्ट, ठीक। थोड़े से और ले लेते हैं, रेक्टेंगल कम पड़ जाएंगे। इसको कायदे से अभी मैं एक्सप्लेन करूंगा आपको कि विक टू विक लेते हैं, बॉडी टू बॉडी लेते हैं, क्या है क्या नहीं है, पूरा एक्सप्लेन करूंगा। और यहाँ पर भी एक आपका प्रीवियस रेजिस्टेंस था तो सपोर्ट मान लीजिए इसको, सॉरी प्रीवियस सपोर्ट था, ठीक। अब एक आपका ऊपर हो गया सपोर्ट। सारी पहले मैं ड्रॉ कर लेता हूँ, उसके बाद आपको सारा सब कुछ समझाता हूँ। बहुत कायदे से समझाऊंगा, समझना ज़रूर, ठीक है ना। दोबारा देख लेना अगर ना समझ में आए, वीडियो को दोबारा देख लीजिएगा। वेट, यहाँ पर एक आपका प्रीवियस रेजिस्टेंस था, ठीक है, और सपोर्ट भी, और यहाँ पर छोटा से छोटा बड़ा से बड़ा सारे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ करेंगे, ठीक। ये आपका एक हो गया यहाँ पर, ठीक। अभी दो और चाहिए, उसके लिए टूल में जाना पड़ेगा, रेक्टेंगल लेना पड़ेगा, रेक्टेंगल ले लिया। अभी आपको बॉडी टू बॉडी ड्रॉ करना है, विक टू विक ड्रॉ करना है, सारा सब कुछ यहीं से समझ में आ जाएगा, ठीक है। पहले जितने भी हैं सारे ड्रॉ कर लेने कर लेते हैं, हाँ, इसको ऐसे, ठीक। और एक आपका कहाँ पर होगा अभी मैं बताता हूँ आपको, छोटा सा होगा आपका यहाँ पर, इसको कायदे से ऐसे कर देंगे और इसको कायदे से ऐसे कर देंगे। अब जिनकी विक टू विक और बॉडी टू बॉडी वाली समस्या थी यहाँ पर सॉल्व हो जाएगी आपकी। देखिए गाइस, सबसे पहले तो यहाँ पर आप देखेंगे, इसको मैं हटा देता हूँ, पहले इसको हटा देता हूँ। अब आप देखिएगा यहाँ पर अगर यहाँ से सपोर्ट मानेंगे तो इतनी ये विक है, ठीक। अगर विक से लेते हैं तो ये भी आ जाएगा आपका और यहाँ पर भी ये आ जाएगा, ये, ठीक है ना। इसकी बात नहीं कर रहा हूँ, या तो फेक ब्रेकआउट हो गया, एरर कैंडल मान लीजिए, जो, जो भी नाम देना हो दे दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप इससे इसको पहले इसको हटा दे, रिमूव कर देते हैं, मान लो यहाँ पर सपोर्ट आप लगाते हैं, ठीक है ना, सपोर्ट लिया लेकिन ब्रेकआउट दिखा दिया, मतलब आप लोगों को, मतलब सभी लोगों को जितने भी ट्रेडर्स हैं सबको यहाँ पर मार्केट ने फंसा दिया ब्रेकआउट दिखा के, अगर इसकी मान लें तो। अगर इसी को ऐसे कर दें, ये देखिए आप, ठीक, तो आपकी विक भी कवर हो गई। तो अब ये क्या हो गया, अब ये एक आपका और थोड़ा ऊपर कर देते हैं, ये भी कवर हो जाएगा आपका, ये भी कवर हो जाएगा। तो अब आपको दिख रहा होगा कि ये एक एरिया है इतना, ठीक, एक एरिया बन गया।
अभी ये एरिया कौन सा एरिया है? जाहिर सी बात है आपका रेजिस्टेंस एरिया होगा, ठीक। मार्केट ने क्या किया, रेजिस्ट हुई, अगेन यहीं से मार्केट ने क्या किया, यहाँ से सप्लाई हुई, फिर से आपकी डिमांड हुई, उसी जगह से फिर से सप्लाई हुई। अब थोड़ा, अब यहाँ अगर आप देखेंगे तो ये फिर एक, इसी का नाम दे देते हैं लोग फेक ब्रेकआउट। अगर इस हिसाब से यहाँ पर रेजिस्टेंस माने तो ये तो ब्रेकआउट हो चुका है, तो मार्केट को ऊपर जाना चाहिए था, लेकिन मार्केट नीचे आ गई, ठीक है। तो ब्रेकआउट नहीं हुआ था, ये आप ऐसे करेंगे जब, ठीक, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो इसका विक है ये, तो ये एक एरिया हो गया आपका, क्या हो गया, ये एक एरिया हो गया आपका सप्लाई एरिया, ठीक, समझ गए। अब अगर इसको और बड़ा कर दें, चलो मैंने यहाँ से कर दिया, एक सेकेंड इसको हटा देते पहले, ठीक, इसको ऐसे कर देते हैं। अब ये आपका सप्लाई एरिया देखेंगे तो बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया, ठीक है ना। तो आप, आप देखेंगे मार्केट ने नीचे आई, फिर से मार्केट ने उसी एरिया में जाके फिर से सप्लाई हुई, उसी एरिया में जाके फिर से सप्लाई हुई, ठीक है, एक आपका एक एरिया। अब मार्केट अगर इस एरिया के नीचे है, आगे के लिए मैं बता रहा हूं आपको, ठीक, इस एरिया के नीचे मार्केट तभी वो अपवर्ड, इसको अप ब्रेक करेगा तभी अप के लिए आप सोचिएगा कि मार्केट अप जाएगी, अदरवाइज इसके नीचे अगर मार्केट है इस एरिया के, ठीक है ना, एक एरिया निकल आया आपका, तो अगर इसके नीचे है तो मार्केट में अप, आप अप के लिए ट्रेड भूल जाइए, डाउनवर्ड डायरेक्शन में आपको ट्रेड करना है, ठीक। यहाँ से ये पता चला, ठीक। अब देखिए यहाँ पर नीचे ये, ये कैंडल ने बता दिया कि मार्केट को नीचे आना, तो बैक टू बैक ये रेड कैंडल ही यहाँ से बनी हुई है, क्योंकि एक ये मजबूत सप्लाई जोन हो गया। मार्केट ऊपर थोड़ा सा गई, मार्केट में सप्लाई हुई, फिर से मार्केट थोड़ा ऊपर गई, मार्केट में सप्लाई आई, फिर से मार्केट थोड़ा ऊपर गई, मार्केट में सप्लाई आई। तो अब ये एक क्या हो गया, एक सप्लाई जोन हो गया, एक आपका सप्लाई वाला एरिया हो गया, रेजिस्टेंस हो गया, ठीक। तो कोई देखिए मार्केट को थोड़ा सा मतलब आपका, आपको समझना पड़ेगा कि मार्केट में चल क्या रहा है। सपोर्ट और रेजिस्टेंस बार-बार अगर एक ही एरिया बना, मतलब सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का जो एरिया है वहीं से बार-बार मार्केट गिर रही है, ठीक है ना, तो कहीं ना कहीं मार्केट में या तो डिमांड है या सप्लाई है, मतलब एक ही एरिया से अगर, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या हो रहा था, यहाँ पर बार-बार मार्केट आपका सप्लाई यहीं से आ रही थी, इसी एरिया से आई, एक एरिया ये निकल गया आपका, जितना ये एक एरिया है, ठीक है। आगे के लिए अगर यहाँ पर इस एरिया में जाने से पहले एक बार मार्केट डाउनवर्ड डायरेक्शन में जरूर आएगी, ठीक।
अब ये क्या है आपका, अब ये क्या काम करेगा, ये दोनों ये आपका काम करेंगी सप्लाई जोन का, क्योंकि इसको भी ब्रेक कर दिया है मार्केट ने, ठीक। और ये दोनों को मिला के आप देखेंगे तो ये भी एक एरिया, मैं एक को हटा के एरिया बना देता हूँ, वेट, इसको हटा दिया मैंने और ऐसे कर दिया। अब बताइए एक, एक एरिया ये आपका निकल आया, निकल आया ना, निकल आया इतना, मतलब इसको अप ऊपर की तरफ ब्रेक करेगा तो हम लोग अपवर्ड डायरेक्शन में जाएंगे, नीचे रहेगा तो फिर डाउनवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है ना। अब देखते हैं ब्रेक करता है या नहीं। नीचे अगर रेड कैंडल ये बन जाए तो फिर नेक्स्ट वाली भी आपकी रेड बनेगी बनेगी, ठीक है, क्योंकि वहां पर मार्केट ने क्या किया है, रेजिस्टेंस लिया है, ये एरिया को ब्रेक ना करे, ठीक। अब अगर इस एरिया के अंदर है, एक कैंडल अंदर भी बना दिया मान लो, तो आपको किसी भी तरफ ट्रेड नहीं लेना, ठीक है ना। इसके नीचे है डाउनवर्ड डायरेक्शन में, ऊपर है तो अपवर्ड डायरेक्शन, एक रूल बना लीजिए, समझ गए। अब यहाँ पर वेट वेट वेट, नीचे रहता है या ऊपर, हाँ नीचे ही क्लोजिंग दिया है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में हम लोग यहाँ ट्रेड करेंगे, ठीक, डाउनवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड करेंगे, क्योंकि इसने क्या किया है, नीचे की तरफ ब्रेक, मतलब सॉरी नीचे ही क्लोजिंग दी है इस एरिया के। अब अगर ये चलो मान लो, मान लो ये मैं ट्रेड लूज कर जाऊंगा बाय the way, ठीक। अगर ये जो कैंडल बन रही है ये एरिया के अंदर क्लोजिंग देती है, ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, कहीं का मतलब ट्रेड नहीं लेंगे, अब ना ही अप लेंगे ना ही डाउन लेंगे। अगर ये एरिया के नीचे क्लोजिंग देती है तो हम लोग डाउनवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड करेंगे। अगर ये ऊपर क्लोजिंग देती तो हम लोग अपवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड करेंगे। अभी देखते हैं क्या होता है, वेट, ठीक है। तो इसने क्या किया, बहुत सही जगह अपनी ट्रेड प्लेस हुई। क्या किया, ये जो एरिया हम लोगों ने निकाला था उसके नीचे इसके पहली वाली कैंडल ने क्या किया था, क्लोजिंग दिया था, ये वाली कैंडल ने, जहां मैं कर्सर मूव कर रहा हूँ रेड कलर की जो है, ठीक है। इसीलिए डाउनवर्ड डायरेक्शन में मैंने ट्रेड लिया हुआ था, रूल के अगेंस्ट नहीं गया। कुल मिला के सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ना ही, मेरा कहने का ये मतलब है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ना ही विक से आपको बनाना है ना ही बॉडी से, दोनों से बनाना है। और एक एरिया बना लेना, जैसे यहाँ पर एक एरिया बन गया आपका, ठीक, एक एरिया आपका ये बन गया, ठीक। अब एक एरिया आपका ये भी है, नीचे आपको दिखाऊं मैं, इसीलिए मैं कहता हूं कायदे से वीडियो देखा करो और इतना अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा जैसे आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। मैं लाइव ट्रेड कर रहा हूं, साथ में आपको समझाते हुए भी चल रहा हूं। अब यहाँ पर एक एक को हटा देते हैं, देखिए अब इतना एरिया है ये, ठीक, इसको एरिया निकाल लेते हैं।
इसको पहले कर देते हैं यहाँ तक। चलो ये आपका एरिया हो गया और ये ग्रीन वाली को क्या, येलो वाली को हटा देते हैं। अब एक एरिया आपका ये भी हो गया गाइस, ठीक। अब इसके नीचे मार्केट रहेगी, इसको और बड़ा कर देते हैं थोड़ा, ठीक है ना, इसको और बड़ा कर देते हैं, नहीं ये ऐसे, ठीक। तो ये मतलब दो, दो बार इसको ड्रॉ नहीं करना है, ठीक है ना। ये नहीं है यहाँ पर यार, सब आपका ये है एरिया, ये वाला, ठीक, इस ये एरिया है, इसको हटा देते हैं, ग्रीन वाले को हटा देते हैं। अब आपका एरिया निकल के आया है, ये आपका एरिया है। यहाँ पर भी देखिए आप, मार्केट ने क्या किया है, रिटेस्ट किया है ब्रेक करने के बाद अपवर्ड डायरेक्शन में, ठीक, एग्जैक्ट वहीं से आपका रिट्रेसमेंट फिर से हुआ, वहीं से फिर से रिट्रेसमेंट हुआ, तो ये एक एरिया हो गया। इसको और थोड़ा सा अगर बड़ा कर देंगे, इसके अंदर आपको ट्रेड नहीं करना जब मार्केट इसके अंदर हो, इसके बाहर हो मार्केट, अगर अपवर्ड डायरेक्शन में मार्केट मतलब अप की तरफ है तो हम लोग ग्रीन साइड जाएंगे, अगर इसके नीचे मार्केट है, ठीक, ब्रेकआउट कर दिया मार्केट ने इसके नीचे, तो हम लोग डाउनवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड करेंगे, ठीक है, लेकिन एरिया को अप या डाउन ब्रेक करने के बाद। तो गाइज वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपका दिन शुभ हो।